सल्मान खान और रेस्ट्री के फैंस के लिए पांस तारीक को जटका से कम नहीं था क्योंकि इसका ट्रिलर आखिर कास्ट तारीक को रिलीज नहीं हो पाया और सल्मान कान के फैंस ने सोशल मीडिया पर इसका अपना गुस्सा भी बयान किया और सलमान खान को जल से जल ट्रेलर करने की अपील की क्योंकि इस ये ट्रेलर का इंतजार लोगों वो बेस सब्री से था ये फिल्म 15 जूम को रिलीज होने वाली है और अब तक इसका ट्रेलर नहीं आया है ऐसे में फैंस का अंतजार और भी ज्यादा बढ़ता जा रहा है अब सलमान खान और बागी टीम ने ट्रेलर में कुछ बदलाव करने की सोची ताकि ट्रेलर को थोड़ा और रोमान चित बनाया जा सके अब इसकी नई तारीक सामने आई है हलागि सलमान खान की टीम की तरफ सब तो कोई भी आफिशल तारीक नहीं आई है फिर भी कयास लगा जा रहे हैं 11 तारीक को यानि के फिल्म राजी के साथ में इसका ट्रेलर अब लांच किया जा सकता है अगर राजी के साथ में सलमान की फिल्म रेज 3 का ट्रिलर आता है तो उसको राजी को पुरा-पुरा फायदा मिलेगा क्योंकि सलमान खान की बढ़ती फैन फालओंग को देखते हुए फोल्म में ही ठो जाती है अपने आप ही देखना होगा रेज 3 का ट्रिलर आखिरकार का बात है चुकि इसकी रिलीज डेट अप पास में आती जा रही है और तैसमे के अनुसार अब तक इसका ट्रिलर आ जाना चाहिए था कुस्त लेट लतीफी इस फिल्म में अब हो चुकी है देखना होगा इस पर क्या फिल्म का आसर पड़ता है आपको क्या लगता है रेज 3 का कलेक्शन कितना हूप आएगा और क्या इसका ट्रिलर दर्शेकों को पसंद आएगा जवाब दीजिए सब्सक्राइब कीजिए देखो देखो